तो सबसे ज़्यादा क्वेरी, सबसे ज़्यादा डाउट्स किस चीज़ पे आते हैं ना, वो होते हैं सैलरीज के ऊपर कि भाई मैं डेटा साइंस में जैसे पर्टिकुलरली मैं खुद एक डेटा इंजीनियर हूँ दो साल से, तो लोग मेरे को रीच आउट करते हैं इंस्टाग्राम पे कमेंट्स में कि भैया मैं इस इस फील्ड से हूँ, मेरे ये पास ये ये स्किल्स है, तो मैं क्या सैलरी एक्सपेक्ट कर सकता हूँ, क्या क्या चीज़ें एक्सपेक्ट कर सकता हूँ, कितना मैं कमा सकता हूँ, कितना इतने साल में अगर मेरा कोई एक्सपीरियंस हो जाए तो कितना मैं कमा सकता हूँ। ठीक है, आज की वीडियो उसी के ऊपर होने वाली है। मैं आपको एक फ्री टूल के बारे में बताऊंगा, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया। अभी मत जाना, तुरंत देखो वीडियो, समझो चीज़ों को, कैसे हम उसका मोस्ट यूज़, मतलब कितना ज़्यादा हम उसको यूज़ कर सकते हैं, कितना ज़्यादा हम उसका यूज़ मतलब यूज़ निकाल सकते हैं उस टूल का। ठीक है, उसके बारे में हम लोग बात करने वाले हैं। वीडियो को पूरी देखना, लाइक कर देना, कॉमेंट कर देना, डेफिनेटली काफ़ी अच्छा लगेगा, बिकॉज इस सारी वीडियोस में I know बहुत ज़्यादा लाइक कमेंट नहीं आते हैं, बट डेफिनेटली जितने वीडियो जितने लोग देख रहे हो लाइक कमेंट कर देना, ताकि जो ज़रूरतमंद है उसके तक वीडियो पहुंच जाए। तो एक ऐसा टूल है बेसिकली, जैसे डेटा साइंस फील्ड है, ठीक है, बहुत ज़्यादा डाउट्स हैं बिकॉज डेटा फील्ड में खुद बहुत ढेर सारे बाइफर्केशंस हैं। डेटा इंजीनियर हो गया, डेटा एनालिस्ट हो गया, डेटा साइंटिस्ट हो गया, machine learning engineer, AI engineer, different different kinds of data field में भी लोग हैं। ठीक है, तो कैसे हम सैलरीज का हम कैसे डिसाइड करें, गूगल पे सर्च करते हैं, गूगल पे एक्सपीरियंस भेज जाता है, हमें कुछ समझ नहीं आता है भैया। ठीक है, तो उसी के बारे में ये वीडियो होने वाली है, हम कैसे समझ सकते हैं, हम कैसे वो सारी चीज़ें ग्रास्प करके, मतलब समझ के चीज़ों को एक्सप्लेन करके सारी चीज़ें कैसे हम अपने हिसाब से, अपने ज़रूरत के हिसाब से निकाल सकते हैं, उसके बारे में प्रॉपर वीडियो होने वाली है। तो स्टार्ट करेंगे वीडियो को। एंड अगर आप गूगल पे जाके सर्च करो डेटा साइंस, अगर मोस्ट ग्रोइंग जॉब या ऐसे करके सर्च करोगे ना, डेटा साइंस आपको काफ़ी ऊपर मिलेगी एंड टॉप के लिस्ट में आपको ज़रूर मिलने वाली है। जो डेटा फील्ड एक ऐसी फील्ड है ना, 2021 से अगर हम कंपेयर करें 2021 से 22 को, तो अबाउट 25% 30% ग्रोथ हुआ है। सिमिलरली ट्वेंटी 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 थर्टी तक, 25 से लेकर 2030 तक बहुत ज़्यादा ग्रोथ होने वाला है। तो भाई ये फील्ड परफेक्ट है अगर आप नॉन कोडिंग जॉब्स में, बिकॉज इस ऐसी ऐसी फील्ड है ना जिसमें आपको नॉन कोडिंग जॉब्स भी हैं, कोडिंग वाले जॉब्स भी हैं, प्रॉपर आपके क्या नाम है सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग टाइप के जॉब्स भी हैं। ठीक है, जितने पैकेज सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का जाता है उसी उतना पैकेज इसका भी जाता है। ठीक है, बहुत अच्छे अच्छे पैकेजेस जाते हैं, तो उसके बारे में हम लोग बात करने वाला है। As you can see on the screen, ये पर्टिकुलर टूल है जिसका लिंक मैंने आपको दे दिया, सैलरी कैलकुलेटर इसका नाम है, ओडिनो स्कूल की तरफ से फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है and that is very very good. ठीक है, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट, आपको कुछ भी पे नहीं करना है। आपको गेट स्टार्टेड टाइप करना, मैंने यहाँ पे अपना नाम डाला, अपना फर्स्ट नेम डालना है यहाँ पे, ठीक है, फर्स्ट योर नेम आपका नाम डाला, फर्स्ट नेम नहीं पूरा नाम आपको डालना है। उसके बाद एजुकेशन बैकग्राउंड, ठीक है, अपना मेरा सी एस आई टी था, आपका जो भी है वो यहाँ से डाल सकते हो। बी कॉम के हो तो अदर्स पे भी डाल सकते हो, नॉन सी एस आई टी के हो तो भाई वो भी डाल सकते हो, कोई इशूज़ नहीं है। बिकॉज डेटा साइंस एक ऐसी फील्ड है भाई, कोई भी डिग्री का बंदा, कोई भी बैकग्राउंड का बंदा स्विच भी कर सकता है, रिलॉन्च कर सकता है अपना करियर, कुछ भी कर सकता है। ठीक है, उसके बारे में भी बात करेंगे कैसे कर सकता है। तो यहाँ पे मैंने अपना ईयर ऑफ ग्रेजुएशन डाला, उसके बाद फिर अपना टोटल ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस, मैंने वन, मेरा दो साल का एक्सपीरियंस है तो वन टू थ्री डाला। उसके बाद मेरा इंटरमीडिएट नॉलेज ऑफ स्टैटिस्टिक्स इंटरमीडिएट है, उसके बाद नॉलेज ऑफ प्रोग्रामिंग मेरी इंटरमीडिएट एडवांस नहीं डालूंगा मैं। और मैं एक ट्रेंड लाइक मैं एक्सपीरियंस मतलब काम कर रहा हूँ तो मैं एक trained data science data scientist हूँ। उसके बाद फिर अपना प्रेफर्ड लोकेशन मेरा बैंगलोर होने वाला है। उसके बाद मैंने नेक्स्ट किया, नेक्स्ट करने के बाद मैंने यहाँ पे डाला that is my this one, that is mail ID, number डाला, उसके बाद सबमिट कर दिया। मेरे सामने आ, सीधा सीधा आ गया दैट इज़ 5.92, ठीक है, 5.92 से लेकर 7.24 तक मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ। अगर मैं इस रेंज में मैं एक्सपेक्ट कर सकता हूँ, इफ़ मैं कहीं और इंटरव्यू देता हूँ या मेरे को पता चलेगा कि हाँ भाई मैं ये ये चीज़ें लाइक पढ़ सकता हूँ, ये ये चीज़ें कर सकता हूँ, ये ये चीज़ें मैं अगर मैं स्किल्स पे ध्यान दूँ तो इतना पैकेज मैं आराम से निकाल सकता हूँ। कंपनीज अगर इससे कम ऑफर कर रही हैं तो आपको आइडिया है कि भाई कैसे कैसे करना है। आप इसी हिसाब से अपना क्या नाम है, अपना एक्सपीरियंस चेंज करके अगर आपको और एक्सपीरियंस बंदों का देखना है, ग्रोथ देखना है, तो वो भी आप डाल सकते हो। डेफिनेटली वो आप ही को हेल्प करेगा, वो आप ही के लिए है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें। एंड यहाँ से अगर आप similarly like if you want to get into data science, data science के फील्ड में घुसना चाहते हो, तो यहाँ पे मैंने आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है, that is of data science course boot camp है प्रॉपर, जिसमें आप क्या नाम है इस बूट कैंप में आपको डेटा साइंस के बारे में सबको, डेटा साइंस क्या डेटा साइंस में बार बार बोल रहा हूँ, डेटा फील्ड के बारे में, डेटा फील्ड के बारे में पर्टिकुलरली सारी चीज़ें बताई जाती है, सारी चीज़ें सिखाई जाती हैं। That is if you want to get, अभी न्यू ईयर का ऑफर भी चल रहा है, टेन थाउजेंड का एक्स्ट्रा डिस्काउंट आपको मिल रहा है इनके बूट कैंप पे, लिमिटेड पीरियड ऑफर है और लिमिटेड सीट्स के लिए है, तो भाई अभी जाके एनरोल कर लेना अगर आपको इस फील्ड में घुसना है, अगर आपको इस फील्ड में कुछ ना कुछ ग्रोथ करना है, कुछ ना कुछ सीखना है, इस फील्ड में आना चाहते हो, सीखना चाहते हो चीज़ें, डेफिनेटली बहुत अच्छा बूट कैंप है। इस बूट कैंप ये छह महीने का आपका लाइव बूट कैंप होने वाला है। इसका आपको आउटकम क्या मिलेगा, that will be a data science job. 360 degree का आपको प्लेसमेंट असिस्टेंट देते हैं, तो भाई आपको कोई भी टेंशन नहीं है। जैसे आपको कोर्स खत्म होता है आपको असिस्टेंट मिलती है प्लेसमेंट प्लेसमेंट की, तो आपको कोई टेंशन नहीं होती है। उसके बाद फिर आपको आ, जो प्रोग्राम की फी है that is this much and G plus G S T, जिसपे आपको टेन थाउजेंड का डिस्काउंट भी मिल रहा है। उसके बाद फिर आपको क्या नाम है टेन टेन डेज की रिफंड पॉलिसी मिल रही है कि भाई आपने एनरोल कर लिया, आपको सेटिस्फैक्ट्री नहीं लग रहा है कोर्स, या आपको ऐसा लग रहा है इस फील्ड में मेरे को नहीं जाना, ऐसा रियलाइज होता है ना कई बार। फिर कई बार क्या होता है हम लोग टर्निंग बैक नहीं होता, बट ये ओडिन स्कूल आपको टर्निंग बैक दे रहा है कि भाई आपको रिफंड पॉलिसी दे रहा है, दस दिन के अंदर आपको फुल रिफंड दे दिया जाएगा। उसके बाद फिर अवेल आप आ, क्या नाम अगर आप इनका टेस्ट देते हो, जैसे अप्लाई करते हो, आपका एक स्कॉलरशिप टेस्ट होगा। स्कॉलरशिप टेस्ट वो भी अभी दिखाऊंगा कैसे कैसे देना होता है, कैसे कैसे करना होता है, टेस्ट कैसे दे सकते हैं उसके बारे में बताएंगे। टेस्ट जैसे दिया, टेस्ट देने के बाद आपको थर्टी थाउजेंड तक की scholarship, up to thirty thousand तक की प्रोग्राम फी के स्कॉलरशिप मिल जाती है बेस्ड ऑन योर परफॉर्मेंस। जैसी आपकी परफॉर्मेंस रहेगी उस हिसाब से आपको स्कॉलरशिप मिलती है। एंड इसमें आपको क्या क्या, यहाँ पे आप देख सकते हो ना, जो जो बंदे प्लेस हुए हैं उनके आप टेस्टिमोनियल्स देखो कि हाँ कितने सही सही बंदे हैं, like they are from different different. मैंने कितने इंटरव्यू वीडियोस बनाए हुए हैं, ये बंदा, ये वाला जो बंदा इसके साथ मैंने इंटरव्यू वीडियो बनाया था, ये प्रॉपर आर्किटेक्ट था, डिफरेंट फील्ड से ही था, इसने अपना करियर रीलॉन्च किया, मतलब अपना करियर चेंज किया, सॉरी रीलॉन्च नहीं चेंज किया। कई लोग क्या होते हैं अपना करियर रीलॉन्च करते हैं, अपग्रेड करते हैं, चेंज करते हैं, ठीक है। अब डिफरेंट फील्ड में है, अब इस फील्ड में घुसना, डेटा फील्ड में घुसना आते हैं, अपना क्या नाम है डेट सॉफ्टवेयर फील्ड में है, डेटा साइंस में घुसना आता है, करियर चेंज किया, ठीक है, मतलब रीलॉन्च किया। उसके बाद फिर क्या नाम है, अपना अपग्रेड करना चाहते हैं करियर की, बहुत कम पैकेज पे काम कर रहे हैं, एक्सपीरियंस लिया, यहाँ सीखा, ट्रेनिंग ली डेटा साइंस की, उसके बाद रीलॉन्च कर लिया अपना करियर, वो भी हेल्प करता है, ठीक है। अपना गैप हो गया कुछ, अब अपने क्या नाम है, जैसे फीमेल को बहुत ज़्यादा गैप हो जाता है कई बार, फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ या आपको क्या नाम है चाइल्ड हो जाता है, तो कई बार आपको अब गैप हो जाता है, वो गैप कवर मतलब रीलॉन्च कर सकते हैं अपना करियर, वो गैप भी आपका मैटर नहीं करता अगर है तो। तो आपको यहाँ पे सारा चीज़ें मेंशन हो, सक्सेस स्टोरीज आप देख सकते हो डेफिनेटली, जो लोगों ने खुद किया आप भी कर सकते हो हंड्रेड परसेंट। उसके बाद फिर यहाँ पे स्नैपशॉट अपॉर्चुनिटीज़ हैं, आप कंपनीज देखना है कितनी ढेर सारी कंपनीज हैं, these all five hundred plus hiring partner directly Odin school से हायर कर रहे हैं, तो आपको वो बेनिफिट मिलता है, ठीक है। पेप्सिको हो गई, जनपैक्ट हो गई, डेलोइट हो गई, सदरलैंड हो गई, ये सारी अच्छी अच्छी कंपनीज हैं, सारी जितनी आप देख पा रहे हो अच्छी अच्छी कंपनीज जो हायर कर रही हैं, तो आपको प्लेसमेंट तो लग ही जाता है, तो इसके बारे में टेंशन नहीं लेना है। और लोगों के अगर आप कनेक्ट करना चाहते हो, रिव्यूज़ लेना चाहते हो, यहाँ पे लिंक्डइन की आईडी भी उनकी, उनसे कनेक्ट कर सकते हो, पूछ सकते हो। Bootcamp जो प्रॉपर होने वाला है उसमें आपको आ, क्या नाम है, डिस्ट्रीब्यूशन, जैसे रियल टाइम जो डेटा होता है उसकी डिस्ट्रीब्यूशन के बारे में पढ़ाया जाएगा, स्टैटिस्टिक्स को यूज़ करके आपको डेटा विजुअलाइजेशन, पाइथन को यूज़ करके कैसे डेटा क्लीनिंग करनी है, कैसे विजुअलाइज करना है डेटा को, ये सारी चीज़ें बताई जाती हैं। आपको सीक्वल को कैसे मैनिपुलेट करना है, अपना खुद का डेटा जो आपका यूज़ केस है वो परफॉर्म करने के लिए, आपको कैसे बिग डेटा और क्लाउड कंप्यूटिंग को यूज़ करके, पाइस्पार्क को यूज़ करके क्लाउड कंप्यूटिंग परफॉर्म कर सकते हो, distribute cloud computing distributed computing ऐसे परफॉर्म कर सकते हो, एच डी एफ एस क्या होता है, हडूप डिस्ट्रीब्यूटेड फाइल सिस्टम, ये सारी चीज़ें आपको बताई जाती है। कैसे ज्वाइन करना है या कौन ज्वाइन कर सकता है, if you are from any like अगर आप अपना करियर लॉन्च करना चाहते हो, चेंज करना चाहते हो, करियर अपग्रेड करना चाहते हो, करियर रीलॉन्च करना चाहते हो, आप सारे अप्लाई कर सकते हो। एज सच कोई इशूज़ नहीं होने वाले हैं, मतलब आप कोई भी, आप एक फ्रेशर हो, आप अप्लाई कर सकते हो, आपके पास कोई एक्सपीरियंस हो, चेंज करना चाहते हो करियर, वो भी कर सकते हो। आप एक हाउस वाइफ है, कोई गैप हो चुका है या पढ़ाई में कोई गैप हो चुका है, तभी भी आप रीलॉन्च कर सकते हो, नो इशूज विद that. इसलिए मैंने सब कुछ आपको बता दिया स्टार्टिंग में ही। Bootcamp जो लाइव होने वाला है, आपको प्रोजेक्ट बेस्ड लर्निंग होगा, आपको करियर सर्विसेज अलग से भी आपको काफ़ी, जैसे करियर सर्विसेज में आपको इंटरव्यूज के प्रिपरेशन भी करवाई जाती है, तो वो बहुत बेनिफिट मिलती है। तो ये सारा आपको, ये सारे यहाँ पे करिकुलम है, ये आप देख सकते हो डेफिनेटली। आपको अप्लाई करना है, जस्ट अप्लाई पे टैप करो, अप्लाई पे टैप करने के बाद फॉर्म आ जाता है, अप्लाई पे टैप करना है। उसके बाद आपको ये टेस्ट, लाइक आपको आ, क्या नाम है, एक लिंक दिया जाएगा स्कॉलरशिप का, जस्ट टेक टेस्ट पे टैप करना है, दैट इज इट. आपको एक टेस्ट देना है, टेस्ट देने के बाद आपको जो भी आपको टेस्ट का परफॉर्मेंस रहता है उसके बेस पे आपको स्कॉलरशिप मिल जाती है, दैट इज इट. तो इसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन दे दिया है, टेंशन नहीं लेना, कोई भी डाउट कोई प्रॉब्लम हो रही है कमेंट करके पूछो। Salary Calculator बहुत अच्छा है, आपका क्या नाम है टूल है, वो आप यूज़ कर सकते हो अगर आपको यूज़ करना है। तो यही सारी वीडियो अगर आपका कोई भी डाउट्स है तो कमेंट करके जरूर पूछ लेना, हम लोग we will be happy to help and we will try to clear all your questions. तो ये सारी वीडियो थी, मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय, ध्यान रखना। सारे लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल दिया, अभी जाके टैप करके अप्लाई कर सकते हो, बहुत ज़्यादा फायदा हो सकता है, उठा सकते हो इस अपॉर्चुनिटी का फायदा।